महानगर में बिना रजिस्टेशन के धरलने से चल रहे प्राइविट हॉस्पिटलों पर SDM सदर ने छापे मारी कर पॉस्पिटलों पर कारवाई की है SDM सदर ने कुला घाट में शिवांगी, डागनोस्टिक सेंटर एवं गिरिजा चाइल्ड केर मानवी हॉस्पिटल, हरदेव हॉस्पिटल वाजया हॉस्पिटल का ओचक निरिक्षन किया गया जिसने पाय गया कि हॉस्पिटल बिना रजिस्टेशन के तथा अवाश्यक मानकों का उलंगन करते पाया गया बिना रेजिस्टेशन के पाए गए हॉस्पिटल को सील किया गया वा बिना मास्क के पाए गए हॉस्पिटल में मरीजों के प्रवेश पर रोक लगाए गया तथा हॉस्पिटल को साथ दिन के भीतर जवाब देने के निर्देश दिये गये इस संबन्द भी गुरेकपुनियों से बात करते हुए SDM सदर्ग गौरख सिंग सोगरवाल ने कहा आपके आपके रहें से लिए दातर पकिराया पर और रहें से इसको नए उपर किराया हुए ठीक अबटर साथ अपरेशन वा गया इनना होगा बटे दे बटे दे आपरेशन वा गया परेशन वादो परेशन वा एक करणा करहें हो जिल इसमें सब्सक्राय जाना हिसी हम गृष चोफ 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 दे आपरेशन पर्सवित आपके लोगव अब ये शिकायत मिली थी कि कई सारे जो हॉस्पिटल हैं कई सारे पैत्रोजी सेंटर्स हैं बिना रेजिस्ट्रेशन के और बिना मानकों को पूरा किये वो चल रहे हैं शहर में संचालित हो रहे हैं करोना के संक्रमन कारल में जब कि हॉस्पिटल पे ओपीडी को अलाओ किया गया है इसके साथ लेखा गया है कि बहुत सारे अस्पताल इस तरीके के चल रहे थे तो इसी करम में आज हम पांच हॉस्पिटल पे गए जिसमें जया परदय वस्पिटल एक मानवी वस्पिटल और एक होस्पिटल मानवी चुबांगी डाइगनोस्टिक संटर और गिर्जा चाइल्ड के नाम से वह पांस पे हम गए तो इसमें तीन जो हॉस्पिटल्स थे वह बगएर रजिस्टुशन के बगएर पंजी करौन के संचालित थे और जो मानकों का पूरा भी नहीं कर रहे थे और वहां पर हमें देखते ही दो हस्पिटल के लोग भाग गए जैसे गौतम बुद्धा हस्पिटल में हुआ था और उसी तरीके से यहां पर भी देखने को मिला तो हमने तुरंथ हर्देव हस्पिटल और गिवजा चाइल्ड के और ऐसे में जब करोना की इतने ज्यादा केसिज हो रहे हैं बिना रेजिस्ट्रेशन के बिना किसी उसके वह संजालेत हो रहे थे तो उन लोगों को भी हमने नए पेशेंट्स को नए मरीजों के भरती पर रोक लगाई है किसी प्रकार के जाए आई पीडी हो चाए ओपीड को नहीं देखेंगे तो इस तरह की कारवाई शहर में चल रही है और यह चलती रहीगी आगे जितने भी होस्पिटल पैतलोजी सेंटर से इस तरीके के उन सबको रेजिस्ट्रेशन कराना है पंजी कराना है ताकि हम देख पाएं कि अगर किसी पताल में कोई परिशेंट मिल कर दो